और इस वक्त बड़ी खबर आपको दे दें, उत्तराखंड के वित्त मंत्री प्रकाश पंत का निधन हो गया। बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दे रहे हैं, प्रकाश पंत का निधन हो गया है। इस वक्त एक बड़ी जानकारी हम आपको दे रहे हैं, प्रकाश पंत का निधन हो गया है। उत्तराखंड के वित्त मंत्री थे प्रकाश पंत और उनकी तबीयत खराब थी, तो ऐसे में चार्ज खुद मुख्यमंत्री वित्त विभाग का संभाल रहे थे और उनका निधन हो गया। बड़ी खबर, अमेरिका में इलाज के दौरान निधन हो गया है प्रकाश पंत, जिनको बड़ा धुरंधर माना जाता था, अपने सौम्य स्वभाव के लिए उनको शांत मिजाजी कहा जाता था। बेहद अच्छी पकड़ अपने कार्यकर्ताओं के बीच में, संगठन पर बहुत अच्छी पकड़, सरकार पर बहुत अच्छी पकड़ थी। तस्वीरें हम आपको उनकी दिखा रहे हैं, बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं। और बेहद मेहनती कार्यकर्ता थे। उसके बाद जब संगठन में उनको काम मिलने लगा, पद मिलने लगे, तो उस पर वो खरे उतरे और वित्त विभाग की जिम्मेदारी उनके पास थी। बजट उत्तराखंड के उन्होंने रखा। ये बड़ी खबर हम आपको इस वक्त दे रहे हैं, प्रकाश पंत का निधन हो गया है। प्रकाश पंत वित्त मंत्री थे उत्तराखंड के। हमारे ब्यूरो चीफ अजीत राठी ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। अजीत, वाकई बड़ी क्षति उत्तराखंड के लिए भी, क्योंकि प्रमुख मौकों पर आके आते थे और इतनी बड़ी शख्सियत अब उत्तराखंड की अगर हम बात करें तो नहीं रही और बीजेपी के लिए बहुत बड़ा नुकसान। बहरहाल मैं आपसे जानना चाहूंगा कि किस बीमारी से वो जूझ रहे थे।
राजीव, देखिए ये बहुत ही उत्तराखंड के लिए अपूर्णीय क्षति है और प्रकाश पंत का मतलब इस दौरान चले जाना, अभी उनकी उम्र करीब अड़सठ, उनसठ और साठ साल के बीच थी और युवा, अभी युवा स्थिति थी राजनीति में, उनका चले जाना एक अपूर्णीय क्षति है उत्तराखंड की राजनीति के लिए और उत्तराखंड के समाज के लिए। और प्रकाश पंत के बारे में मतलब वो एक खुली किताब की तरह एक उन्होंने एक अपना जीवन जिया। उनकी सादगी, उनका व्यवहार, उनकी वो मृदुभाषिता उनको मतलब सभी को उनकी ओर आकर्षित करती थी। और ये बहुत लंबी बीमारी नहीं थी, वो लंग कैंसर से पीड़ित थे और पिछले चार चार पाँच महीने पहले करीब जब विधानसभा चल रही थी तो अचानक विधानसभा के अंदर गिरे, तो फिर जैसे ही उनके स्वास्थ्य परीक्षण के लिए भेजा गया दिल्ली तो वहाँ पर उनको कैंसर डिटेक्ट हो गया। लेकिन कैंसर डिटेक्ट होने के बाद भी उन्होंने हार नहीं मानी और वो एक अपना उपचार लेने के साथ ही एम्स में उन्होंने का, काफ़ी दिन तक उपचार अपना लिया और उसके बाद फिर वो उत्तराखंड लौट आए। लेकिन इसी बीच उनकी तबीयत फिर बिगड़ी और फिर एम्स में भर्ती हुए और अभी करीब चार पाँच दिन पहले उनको यूएस भेजा गया ताकि वहाँ पर मतलब वो उनकी बीमारी का ठीक से उपचार किया जा सके। कुछ आधुनिक तकनीक, कुछ और बहुत सारी मेडिसिन्स जो यूएस में उपलब्ध हैं, इंडिया में नहीं है, इसीलिए उनको अमेरिका भेजा गया। मैं आपको प्रकाश पंत के बारे में बस इतना ही बता सकता हूँ कि हर व्यक्ति उनकी निधन से आज शोक में है और निशब्द है, किसी के पास शब्द नहीं है उनके लिए कुछ कहने के लिए। संसदीय कार्यों के कौशल और बहुत ही अच्छे राजनीतिक और बहुत ही सादगी भरे जीवन को जीने वाले प्रकाश पंत मतलब आज उत्तराखंड की राजनीति से विदा हो गए और उत्तराखंड से विदा हो गए। उत्तराखंड की जनता में बिल्कुल इस समय शोक की लहर है और प्रकाश पंत को जिस तरह से लोग स्वीकार करते थे, वो समाज में उनकी स्वीकार्यता थी, राजनीति में उनकी स्वीकार्यता थी और पार्लियामेंट्री अफेयर का उनको जितनी नॉलेज थी वो सरकार को विधानसभा में कैसे बचा ले जाते थे। और जब राज्य बना तो पहली उत्तराखंड विधानसभा जब क्रिएट हुई, जब गठित हुई, तब प्रकाश पंत को पहली बार ही विधानसभा का अध्यक्ष बनाया गया।
और इतनी कम उम्र में उन्होंने विधानसभा अध्यक्ष बनने के बाद अपने कार्यकौशल का, अपनी कार्यकुशलता का जो परिचय दिया, मतलब वो किसी के लिए बहुत बताने की बहुत ज़्यादा बात नहीं है।
वाकई अजीत जी,
प्रकाश पंत जिस तरह के राजनेता थे, एक अपने आप में खुली किताब, कोई भी पढ़े, बहुत अच्छे इंसान और व्यक्तिगत तौर पर मतलब सभी से जुड़े रहने के लिए भाजपा का कार्यकर्ता हो या किसी पार्टी का कार्यकर्ता हो, किसी को निराश नहीं करते थे और उनकी स्वीकार्यता सभी दलों में थी और संविधान और संसदीय कार्यों के वो बहुत बड़े ज्ञाता थे राजीव, और इसीलिए
वाकई अजीत, और अगर हम उत्तराखंड के लिहाज से कहें, अटल बिहारी वाजपेयी को आजाद शत्रु कहा जाता था और यही अगर उत्तराखंड की बात करें तो विपक्षी दलों के नेता भी उनसे बेहद प्रेम करते थे, सादगी भरे अंदाज में मिलते थे। बहरहाल इसी तरह मैं आपसे ये भी जानना चाहता हूं कि उनका पार्थिव शरीर कब तक लाया जाएगा?
देखिए, अभी यूएस से यहाँ भारतीय दूतावास को एक सूचना मिली है और यहाँ इधर गवर्नमेंट को भी भारतीय अमेरिकी दूतावास ने जो कन्वे किया है, उनकी डेथ हो गई। अब यूएस से उनका पार्थिव शरीर यहाँ कब तक लाया जाएगा इसकी अभी सूचना आना बाकी है। लेकिन ये दुखद समाचार, ये इसके, इसकी पुष्टि कई स्तर से हो चुकी है। ये वाकई बहुत दुखद समाचार है। उनका, उनका जो पार्थिव शरीर है वो कब लाया जाएगा इसकी अभी बहुत मुकम्मल सूचना यहाँ ना सरकार के पास है ना संगठन के पास है। उनके पिथौरागढ़ में, जहाँ उनका पिथौरागढ़ में जो पैतृक आवास है, जो पैतृक गांव है, वहाँ शोक की लहर है। वहाँ लोग बहुत ही व्याकुल हैं, बहुत ही दुखी हैं और इस, इस मामले को लेकर के पूरे सरकार में आज शोक की लहर है, बिल्कुल सन्नाटा पसरा हुआ है। प्रकाश पंत मतलब जो अपने पीछे छोड़ गए हैं उनकी यादें ही हैं जो लोगों को अभी झकझोर रही हैं, उन्हें उनके याद करके लोग उनको याद कर अपना दुख में डूबे हैं। और ये प्रकाश पंत, मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ राजीव, दो हज़ार
बिल्कुल अजीत, अजीत आप लंबे समय से उत्तराखंड की राजनीति को देख रहे हैं, बीजेपी को वहां पर देख रहे हैं। मैं आपसे ये समझना चाहूंगा कि अब तक किस तरह का उनका राजनीतिक सफर रहा है, किस तरह की चुनौतियों को पार पाकर वित्त मंत्री के पद तक पहुंचे और उसके बाद की चुनौतियां किस तरह की उनके सामने रही। एक बार उनके राजनीतिक सफर पर अगर आप नजर जो है अगर बता पाए आप।
हाँ देखिए राजीव, मैं ये बता देता हूँ, जब अविभाजित Uttar Pradesh था तो, तो वो विधान परिषद के सदस्य थे, Uttar Pradesh विधान परिषद के। इसी बीच में नवंबर 2000 को जब उत्तराखंड प्रदेश का गठन हुआ तो जितने भी एमएलसी उत्तराखंड से Uttar Pradesh की विधानसभा में थे वो सभी को यहाँ विधानसभा का सदस्य मान लिया गया और इसका एक प्रस्ताव विधानसभा से पास हुआ। लेकिन जब पहली विधानसभा यहाँ अस्थायी विधानसभा जो चल रही थी, जिसमें Uttar Pradesh से लोग एमएलसी जो थे वो यहाँ विधायक बने थे और 19 विधायक यहाँ के थे, तो कुल 23 विधायकों की विधानसभा थी। उसके प्रकाश पंत को उसका अध्यक्ष बनाया गया और वो पहल उत्तराखंड के पहले विधानसभा अध्यक्ष थे और उनके कार्यकौशल को बहुत नज़दीक से बहुत लोगों ने देखा है। उन्होंने बहुत अच्छे से विधानसभा रन की और उनकी स्टडी, उनका अध्ययन इतना डीप होता था कि वो जब भी पार्लियामेंट में कुछ बोलने के लिए खड़े होते थे तो मतलब कभी उन्हें हमने निरुत्तर होते हुए नहीं देखा विपक्ष के सवालों से। उसके बाद फिर यहाँ कांग्रेस की सरकार बनी, लेकिन 2007 में जैसे ही भाजपा की सरकार आई तो प्रकाश पंत को संसदीय कार्य और वित्त मंत्रालय का फिर प्रभार सौंपा गया। देखिए, ये दूसरी बार था जब वो वित्त मंत्री थे और संसदीय कार्य मंत्री तो वो लगातार चले ही आ रहे थे और संसदीय कार्य मंत्री होने के नाते उन्होंने कितनी बार उत्तराखंड सदन में अपनी सरकार की किरकिरी होने से बचाई है, कितनी बार उन्होंने अपने संसदीय कौशल के चलते सरकार को बहुत सुरक्षित रखा है। ये उनकी क्षमता का प्रतीक था, ये उनकी कार्य क्षमता का, उनकी उनकी गुणवत्ता का प्रतीक था, उनमें ये क्वालिटी थी। वो किसी भी मोर्चे पर मोर्चा लेने के लिए सदैव तत्पर रहते थे। उसके बाद फिर वो 2012 का चुनाव हार गए, लेकिन वो सदन में नहीं रहे, लेकिन मीडिया मीडिया हाउस में लोगों के बीच मतलब उनकी ज़रूरतें लगातार बनी रही। मतलब जब भी कोई ऐसा इशू आता था जब सारे उत्तराखंड के सब नेता निरुत्तर हो जाते थे, कोई संवैधानिक पक्ष होता था, जैसे राष्ट्रपति शासन लगा तो यहाँ संविधानविद बहुत कम है, तो मतलब मीडिया को प्रकाश पंत के अलावा कोई भी संविधानविद नज़र नहीं आता था। प्रकाश पंत ही मीडिया जगत की भी पूरी ज़रूरतें पूरी करते थे। कहीं एक एक्सपर्ट की राय लेनी है, कहीं उनका बयान लेना है, कहीं उनको तकनीकी तौर पर चीज़ों को बहुत स्पष्ट करना है, प्रकाश प्रकाश पंत मीडिया के लिए भी बहुत ज़रूरी थे।
वाकई वाकई अजीत, इसी वाकई वाकई बेहद दुखद।
वो चूँकि वो संविधानविद के तौर पर एक हो गए थे।
अजीत, आपका इस तमाम जानकारी के लिए धन्यवाद।